इजराइल और हमास की जंग का आज आठवां दिन है। इससे पहले देर रात इजरायली सेना बॉर्डर पार कर टैंकों के साथ गाजा में घुस गई। इजरायली सेना ने कहा कि वो अपने बंधकों को छुड़ाने के लिए गाजा में घुसी है। वहीं जंग का असर अब वेस्ट बैंक पर दिख रहा है। वहां 49 लोगों के मरने की जानकारी है। यह अब तक 950 से ज्यादा लोग घायल हुए। वहीं रात भर हुई इजरायली बमबारी में गाजा छोड़कर जा रहे 70 लोगों की मौत हो गई है। इससे पहले इजराइल ने गाजा के उत्तरी शहरों से 11 लाख लोगों को दक्षिणी गाजा में जाने का अल्टीमेटम दिया था।